आप लोगों ने देखा होगा कि हम लोग भौतिक भूगोल को कवर कर रहे हैं और इसमें लास्ट क्लास में हम लोगों ने आपके जो सौर मंडल है इसके बारे में चर्चा की हुई थी और आज की इस क्लास में हम लोग पृथ्वी की गतियां देखेंगे। और एक बात आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि जो ये क्लासें आपकी कवर की जा रही हैं ना, ये आपकी UPSC यानी कि सिविल सर्विस और आपके स्टेट PCS को ध्यान में रखते हुए कवर की जा रही हैं। तो अगर आपके परीक्षा किसी भी एग्जाम की तैयारी करें उसमें अगर भौतिक भूगोल से क्वेश्चंस आते हैं तो ये क्लासें आप लोगों के लिए भी महत्वपूर्ण हो सकती हैं। और इसके लिए एक सेपरेट प्लेलिस्ट सूची बना दी गई है और जिसका नाम रखा गया है UPSC and state PCS prelims special classes के नाम से। तो जो प्रीलिम्स का आपका सिलेबस है ना, उसका चाहे आप देखिए इतिहास हो जिसके बारे में हम लोग किताब सभी क्लासें आपकी कवर कर चुके हैं, फिर चाहे आपका भूगोल हो या संविधान हो या आप देखिए अर्थव्यवस्था हो या आप देखिए विज्ञान हो, इन सब की क्लासें इस प्लेलिस्ट सूची में आपको क्रम से मिल जाएंगी। और बहुत ही विस्तार से हम लोग बात कर रहे हैं तो कोई क्वेश्चंस बाहर जाने की कोई उम्मीद नहीं रखिएगा। और अगर आप लोगों को और विस्तार से पढ़ना है तो याद रखिए आप लोग NCERT को पढ़ सकते हैं अगर आपके पास टाइम है तो, और आपका अच्छे से बेस मजबूत हो जाएगा। देख लीजिए पृथ्वी, आप सभी जानते हैं कि देखिए ये सूर्य भगवान हैं जिन्हें आप लोग सन कहते हैं, और आप देखते होंगे कि ये इस तरह से ये आप देखते होंगे सूर्य की चारों तरफ परिक्रमा करता है और पृथ्वी अपने अक्ष पर भी घूमती है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। यहाँ भी आप देख रहे होंगे ये सूर्य है, इस तरह से चारों ओर ये चक्कर भी लगा रही पृथ्वी। और देखिए हमारी प्यारी पृथ्वी है और इसमें आप देखते हैं कि ये एशिया देखने को मिलेगा आपको, और इस तरह से पूरी पृथ्वी, ये आप देखिए यूरोप है, आपका दक्षिण अफ्रीका हो गया यानी कि अफ्रीका महाद्वीप हो गया, इसमें दक्षिण अफ्रीका, गांधी जी कुछ समय तक यहाँ रहे थे, आपको याद होगा। ये आप देखिए उत्तरी अमेरिका हो गया, ये दक्षिणी अमेरिका हो गया, ये ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप हो गया, ये अंटार्कटिका आप लोगों को देखने को मिलेगा। ये पूरा आप देखिए हिंद महासागर हो, प्रशांत महासागर हो, ये जल भरा हुआ है। तो आप सोचिए रहने योग्य भूमि तो कम ही है, लेकिन जल ही जल देखने को मिलेगा इकहत्तर परसेंट पर लगभग। और आप सोचिए फिर भी पानी की कमी बनी रहती है क्योंकि ये खारा पानी है, उपयोग करने लायक नहीं है। यहाँ भी आप लोगों को साफ दिखाई दे रहा है, देखिए सूर्य भगवान जल रहे हैं और इससे आप देखते हैं कि हमारा जो ग्रह है पृथ्वी, इससे ऊर्जा मिलती है, उजाला मिलता है और ये पृथ्वी चारों तरफ आप देखने को मिल रही होगी।
तो पृथ्वी स्थिर ना होकर गतिशील है और पृथ्वी की निम्न दो गतियां आप लोगों को देखने को मिलेंगी। एक तो आप देखते हैं घूर्णन है, जिसे आप लोग दैनिक गति कहते हैं, जो अपने अक्ष पर घूमते हैं पृथ्वी। और दूसरा आप देखें परिक्रमण है, इसे आप लोग वार्षिक गति करते हैं और जो सूर्य भगवान के चारों तरफ घूमती है, सूर्य के चारों ओर घूमती है। देखिए इसे घूर्णन गति कह देंगे, जो अपने अक्ष पर घूमेगी और सूर्य के चारों तरफ ये घूम रही ना, इसे आप लोग क्या कह देते हैं, परिक्रमण कह देते हैं। और इसी के हिसाब से आप देखते हैं वार्षिक एक साल होता है, एक बरस होता है। और जो घूर्णन होता है ना, इससे आप देखते हैं कि दैनिक दिन रात होता है। तो घूर्णन की सबसे पहले बात कर लेते हैं हम लोग किसकी, घूर्णन की। और इसे आप लोग किस नाम से जानते हैं, रोटेशन के नाम से भी जानते हैं। पृथ्वी एक कल्पित धुरी पर सदैव पश्चिम से पूर्व को घूमती रहती है, पश्चिम से पूर्व की ओर हमेशा घूमती रहती है। देखिए इस तरह से, ठीक है, घूमती रहती है। और आप देखेंगे कि पृथ्वी की इसी गति को आप लोग घूर्णन या आवर्तन गति कहते हैं। और पृथ्वी अपनी धुरी पर जब एक पूरा चक्कर लगा लेती है तो एक दिन होता है, यानी कि 24 घंटे लगभग हो जाते हैं। और इसी से इस गति को दैनिक गति भी हम लोग कहते हैं। और पृथ्वी जिस धुरी अथवा अक्ष पर घूमती है वह काल्पनिक रेखा है, और जो पृथ्वी को केंद्र के केंद्र से होकर उसके उत्तरी और दक्षिणी ध्रुवों को मिलाती है। और पृथ्वी का यह अक्ष अपने कक्ष तल के साथ साढ़े छियासठ डिग्री का कोण बनाता है और पृथ्वी का यह अक्ष सदैव एक ही एक ही ओर झुका रहता है। और ये मध्य मध्याह्न रेखा के ऊपरी किसी निश्चित नक्षत्र के उत्तरोत्तर दो बार गुजरने के बीच की अवधि का नक्षत्र दिवस के नाम से आप लोग जानते थे। और एक नक्षत्र दिवस की लंबाई आप देखें तेईस घंटे छप्पन सेकंड, माफ करिए तेईस घंटे छप्पन मिनट जीरो दशमलव नौ सेकंड होती है। यानी कि आप देखिए पूरा चौबीस घंटे भी नहीं होता है, चार मिनट कम रहते हैं लगभग। एक दिन की अवधि की गणना जब किसी निश्चित मध्याह्न रेखा के ऊपर मध्याह्न सूर्य के उत्तरोत्तर दो बार गुजरने के बीच लगने वाले समय के आधार पर की जाती है तो वह सौर दिवस होता है। और सौर दिवस की औसत लंबाई पूरे 24 घंटे होती है और सौर दिवस नक्षत्र दिवस से तीन मिनट छप्पन सेकंड अधिक बड़ा होता है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा, सौर दिवस नक्षत्र दिवस से तीन मिनट छप्पन सेकंड अधिक बड़ा होता है। और ग्रहों से संबंधित मुख्य विशेषताएं ये आप लोगों को पिछली क्लास में विस्तार से इन पर बात भी कर चुके थे। सर्वाधिक चमकीला ग्रह शुक्र है आपका। ग्रहों में सर्वाधिक उपग्रह बृहस्पति के नहीं है। अब आप देखेंगे पहले थे बृहस्पति के, लेकिन अब शनि के हो गए हैं। कितने? 82, बयासी।
और बृहस्पति के कितने बचे हैं? 79, यानी कि उन्यासी। ठीक है, सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह ग्रेनीमीड देखने को मिलेगा। वे ग्रह जिनके उपग्रह की संख्या शून्य है, बुध और शुक्र। बुध के पास और शुक्र के पास कोई ग्रह नहीं है। वह जिसके, वह ग्रह जिसके उपग्रह की संख्या एक है, पृथ्वी चंद्रमा है। शुक्र और यूरेनस, यूरेनस को छोड़कर सभी ग्रह की घूर्णन और परिक्रमण की दिशा एक ही रहती है। शुक्र और यूरेनस अपने अक्ष पर पूर्व से पश्चिम की ओर घूमते हैं, बाकी के आप देखें पश्चिम से पूर्व की ओर घूमते हैं। और आपका शुक्र और यूरेनस ये आप देखें पूर्व से पश्चिम की तरफ घूमते हैं। ये आप देखिए फैक्ट याद रखिएगा, कई बार प्रीलिम्स में पूछ लेते हैं और आप में से बहुत सारे लोग वनडे एग्जाम की तैयारी करते रहते हैं, सेंट्रल लेवल का हो या स्टेट लेवल का हो, तो उसमें भी इस तरह के क्वेश्चन पूछ लेते हैं। बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल को आप लोग आंतरिक ग्रह कहते हैं और बृहस्पति, शनि, यूरेनस, नेपच्यून को आप लोग बाह्य ग्रह कहते हैं। ये आपने देखा होगा पिछली क्लास में हम लोगों ने इस पर विस्तार से बात की हुई है, तो आपको परेशान नहीं होना है इसमें। और फिर भी अगर आप लोगों को देखना है तो इन्हें देख लीजिएगा। ये आप लोगों को दिख रहा है सूर्य भगवान, इसके बाद आप देखिए बुध का नंबर आता है, फिर शुक्र हो गया, पृथ्वी हो गया, मंगल हो गया, फिर आप देखें आपका बृहस्पति हो गया, फिर आप देखेंगे कि आपका शनि हो गया, उसके बाद यूरेनस और लास्ट में नेपच्यून आप लोगों को देखने को मिलेगा। ठीक है, और पृथ्वी के घूर्णन के कारण पृथ्वी का प्रत्येक भाग बारी-बारी से सूर्य के सम्मुख आता रहता है और इसीलिए आप देखते हैं कि हमारे यहाँ जब रात होती है तो दूसरी जगह आप देखें पृथ्वी के दूसरे हिस्से में दिन होता है। ठीक है, और सूर्य भगवान कभी नहीं डूबते हैं, एक गलतफहमी हटा दीजिएगा, हम लोग उसकी छाया, छाया से एक तरह से जो प्रकाश पड़ता है उससे दूर हो जाते हैं। ठीक है, और सूर्य के सम्मुख वाले भाग में दिन और पीछे वाले भाग में रात्रि होती है और इस प्रकार दिन रात का क्रम पृथ्वी की घूर्णन गति का परिणाम है। ये क्वेश्चंस कई बार पूछ लेता है, जो दिन रात होता है किस गति के कारण होता है, तो घूर्णन गति के कारण, जो पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती है ना उसी के कारण। एक आप लोग बॉल ले लीजिएगा, ठीक है, और प्रकाश के सामने आप लोग लाइट के सामने रखिएगा। देखिए बॉल का जो हिस्सा सूर्य की तरफ होगा, प्रकाश की तरफ होगा, वो वहां दिन होगा, और जो बॉल की आप देखिए कि हिस्सा सूर्य के अपोजिट होगा, बाहर होगा, नीचे होगा, वहां आप देखेंगे अंधेरा रहेगा। तो उसी को आप लोग समझ सकते हैं। आपको याद होना चाहिए, बस समझ में आना चाहिए, कोई भी उदाहरण लीजिए, कैसा भी फिट करिए, कुछ भी करिए। पृथ्वी की घूर्णन गति के कारण 24 घंटे की अवधि वाला दिन अस्तित्व में आता है, घूर्णन गति के कारण ही। और घूर्णन के अक्ष के आधार पर ही अक्षांश और देशांतर का निर्धारण भी होता है। अक्षांश रेखा, देशांतर रेखा के बारे में पढ़े हैं, आगे इनके बारे में भी हम लोग पढ़ेंगे। पृथ्वी पर भौतिक और जैविक प्रक्रियाएं प्रभावित होती हैं।
और कॉरियोलिस कॉरियोलिस बल की उत्पत्ति होती है, जिसके कारण उत्तरी गोलार्ध में जल और पवनें अपनी दाईं ओर और तथा दक्षिणी गोलार्ध में अपनी बाईं ओर मुड़ जाती हैं। महासागर में, महासागरों में ज्वार भाटा भी आता है। आपसे पूछ ले कि आप देखिए कि mppsc में आपके छोटे छोटे क्वेश्चंस आते रहते हैं। अगर उसमें पूछे कि पृथ्वी की घूर्णन गति के का प्रभाव क्या क्या पड़ता है, क्या क्या कारण है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। अब बात करते हैं परिक्रमण के बारे में, और इसे आप लोग क्या कहते हैं, रेवोल्यूशन भी कहते हैं, ठीक है। पृथ्वी अपने अक्ष पर घूर्णन के साथ साथ सूर्य के चारों ओर भी चक्कर लगाती है और पृथ्वी की इस परिक्रमा का मार्ग वामावर्त होता है, काउंटर क्लॉक वाइज। यह मार्ग पूर्व वृत्त न होकर अंडाकार है और जिसके एक उपकेंद्र पर सूर्य आप लोगों को देखने को मिलेगा। यहाँ आप लोग देख लीजिएगा, ये आप देखिए सूर्य भगवान हो गए और पृथ्वी हो गई, इस तरह से आप देखेंगे घूमती हुई रहेगी, ठीक है, इस तरह से। और अच्छे से अगर आप देखना चाहें तो यहाँ ये सूर्य हो गया, ये आप देखिए पृथ्वी घूम रही है ऐसी इस तरह से, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। यहाँ आप देखिए सूर्य की किरणें पड़ेंगी तो यहाँ दिन होगा और यहाँ आप देखिए रात होगी, जब इस तरफ होगा इस तरफ पृथ्वी होगी, तो इस तरह से घूमेगी उसी हिस्सा हिस्से पर। यहाँ आप लोगों को क्लियर दिखाई दे रहा होगा, यहाँ दिन है, इस तरफ दिन रहेगा और इस तरफ आप देखेंगे क्या रहेगा, रात दिखाई देगी अपोजिट उसके। और परिक्रमा के इस अंडावर्त मार्ग को भूकक्षा कहा जाता है। पृथ्वी को सूर्य की परिक्रमा करने अथवा अपनी कक्षा का चक्कर लगाने के लिए 365 दिन का समय लगता है लगभग, ठीक है। और पृथ्वी की इस गति को परिक्रमण अथवा वार्षिक गति आप लोग कहते हैं। क्या करते हैं, वार्षिक गति कहते हैं। और पृथ्वी की यह गति बड़ी महत्वपूर्ण होती है और इसी से हमें वर्ष की अवधि प्राप्त होती है, ऋतु परिवर्तन भी होता है इसी के कारण। तो ये आप लोगों को दोनों घटनाएं किसके कारण होता है, परिक्रमण के कारण, और जिसमें वार्षिक गति होती है ना, उसी के कारण वर्ष की अवधि तय होती है और ऋतु परिवर्तन भी होता है। पृथ्वी की परिक्रमा का मार्ग अंडाकार है और आप देखेंगे पृथ्वी और सूर्य के बीच की दूरी वर्ष भर एक सी नहीं रहती है। जनवरी में यह सूर्य के सबसे निकट होती है और उस समय पृथ्वी और सूर्य के बीच की दूरी चौदह दस, चौदह सौ सत्तर लाख किलोमीटर होती है। ये क्या कह रहा है, पृथ्वी और सूर्य के बीच दूरी हमेशा एक जैसी नहीं होती है। जनवरी के महीने में यह सूर्य के सबसे निकट होती है पृथ्वी, और इस समय पृथ्वी और सूर्य के बीच की अगर दूरी की बात करें तो 1470 लाख किलोमीटर देखने को मिलेगी। पृथ्वी की इस स्थिति को आप लोग उपसौर के नाम से जानते हैं। और जुलाई में पृथ्वी की सूर्य से दूरी अपेक्षा अधिक होती है और इस सूर्य और पृथ्वी के बीच की दूरी 1521 यानी कि 1521 लाख किलोमीटर होती है और पृथ्वी की यह स्थिति अपसौर कहलाती है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। उपसौर की स्थिति 3 जनवरी को होती है, अपसौर की स्थिति 4 जुलाई को होती है। 3 जनवरी को सूर्य के सबसे निकट होती है पृथ्वी और आप देखिए चार जुलाई को सबसे दूर आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो ये डेटें भी याद रखिएगा। पृथ्वी की परिक्रमण गति के निम्न प्रभाव देखे जा सकते हैं। सूर्य की किरणों का सीधा और तिरछा, वर्ष की अवधि का निर्धारण, कर्क और मकर रेखाओं का निर्धारण, ध्रुवों पर छह माह की छह छह माह की रात दिन हो, का होना। अब आप देखिए ध्रुवों पर छह माह की रात होती है और छह माह का दिन होता है, यहीं को मकरन को जाना चाहिए था। धरातल पर ताप वितरण में भिन्नता देखने को मिलेगी। जलवायु कटिबंधों का निर्धारण होता है। दिन रात का छोटा बड़ा होना इसी का उदाहरण है। ऋतु परिवर्तन भी इसी का उदाहरण है। तो ये सभी प्रभाव भी इसके आप लोग नोट कर लीजिए, चाहे लिख लीजिएगा, ठीक है। फिर आप देखेंगे भूमध्य रेखा पर ही सदैव दिन रात बराबर होते हैं, यानी कि आप देखिए यहाँ कहाँ भूमध्य रेखा, यानी कि बीच में इस लाइन को आप लोग मान लीजिए, ठीक है। तो भूमध्य रेखा पर हमेशा दोनों दिन बराबर होंगे, रात बराबर होंगे, क्योंकि भूमध्य रेखा को प्रकाश वृत्त हमेशा दो बराबर भागों में बांटता है। और परंतु चूंकि पृथ्वी अपने अक्ष पर झुकी हुई है और सदा एक ही ओर झुकी रहती है, इसलिए भूमध्य रेखा के अतिरिक्त उत्तरी व दक्षिणी गोलार्ध की सभी अक्षांश रेखाओं को प्रकाश वृत्त दो भागों में न बांटकर भिन्न भिन्न ऋतुओं में असमान रूप से विभक्त करता है। परिणाम स्वरूप भूमध्य रेखा के अतिरिक्त शेष भागों में दिन रात की अवधि समान नहीं होती है, बस भूमध्य रेखा पर बराबर देखने को मिलेगी। और उपयुक्त विवरण के आधार पर दिन रात के छोटे बड़े होने के संक्षिप्त निम्न कारण हैं। एक कारण भी आप लोगों को याद रखना होगा। पृथ्वी की वार्षिक गति का होना, पृथ्वी के अक्ष का कक्ष तल का सदैव आप देखिए सदा साढ़े छियासठ डिग्री झुके हुए होना, पृथ्वी के अक्ष का सदा एक ही ओर झुके रहना, पृथ्वी के परिक्रमण में चार मुख्य अवस्थाएं आती हैं और इन चारों अवस्थाओं में ऋतु परिवर्तन होती हैं। तो ये दिन रात छोटे होते हैं ना, आप लोग कहते हैं कि बड़े दिन आ गए, अब दिन आप देखिए जो सूर्य भगवान होंगे वो बहुत लेट डूबेंगे, ठीक है। आप देखते हैं कभी साढ़े पाँच बजे डूब जाता है, पाँच तीस पर, और कभी कभी ऐसा रहता है आप देखते हैं एक समय ऐसा आता है कि सात बजे तक सूर्य भगवान दिखते रहते हैं। पृथ्वी का अक्ष इसके कक्षा तल पर बने लंब से साढ़े तेईस डिग्री झुका हुआ है और पृथ्वी का अक्ष पृथ्वी के कक्षा तल से साढ़े तेईस डिग्री का कोण भी बनाता है। और 21 जून की स्थिति, इस स्थिति में सूर्य कर्क रेखा पर लंबवत पड़ता है, चमकता है। इस प्रकार उत्तरी गोलार्ध में सूर्य की सबसे अधिक ऊंचाई होती है और जिससे यहाँ दिन बड़े और रातें छोटी होती हैं। इसलिए उत्तरी गोलार्ध में ग्रीष्म ऋतु होती है और इस स्थिति को आप लोग कर्क संक्रांति या ग्रीष्म अयनांत कहते हैं। तो ये भी आप लोगों को याद रखिएगा, ठीक है। ये पृथ्वी हो गई, आप देखिए बीच से एक तरह से रेखा निकाल दीजिए, ऊपर उत्तरी ध्रुव, नीचे आप देखिए दक्षिणी ध्रुव हो गया, तो उसी की बात हो रही है। ये ऊपरी उत्तरी गोलार्ध हो गया, नीचे आप देखिए दक्षिणी गोलार्ध हो गया।
तो 21 जून को आप लोग देखेंगे सूर्य कर्क रेखा पर लंबवत पड़ता है और इस प्रकार उत्तरी गोलार्ध में आप देखेंगे सूर्य की सबसे अधिक ऊंचाई होती है, जिससे यहाँ दिन बड़े होते हैं और रातें छोटी देखने को मिलेगी। और इस स्थिति में दक्षिण गोलार्ध में बिल्कुल विपरीत अवस्था पाई जाती है। दक्षिणी गोलार्ध में उस समय सूर्य तिरछा चमकता है और इससे यहाँ रातें बड़ी होती हैं और दिन छोटे होते हैं और गर्मी कम होने से जाड़े की ऋतु होती है दूसरी तरफ। फिर आप देखेंगे 22 दिसंबर की स्थिति, और इस स्थिति में दक्षिण ध्रुव सूर्य के सम्मुख होता है और इससे आप लोग क्या देखेंगे, इससे आप देखेंगे कि सूर्य मकर रेखा पर लंबवत चमकता है और इस समय समस्त अक्षांश रेखाओं का आधा भाग प्रकाश में रहता है और जिससे सर्वत्र दिन रात बराबर होते हैं और दोनों गोलार्ध में दिन रात और ऋतु की समानता रहने से इन दोनों स्थितियों को विषुवत अथवा सम रात दिन कहा जाता है। और 21 मार्च वाली स्थिति को बसंत विषुव कहते हैं और 23 सितंबर वाली स्थिति को शरद विषुव अवस्था कहा जाता है। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा इसके बारे में। देख लीजिए एक तरह से ये सूर्य तो अपनी स्थिति पर बना हुआ है। अब आप देखिए पृथ्वी घूम रही है, तो आप देखिए तेईस, तेईस सितंबर विषुव ऋतु आप लोगों को देखने को मिलेगा इस तरह से तिरछी। फिर आप देखिए दक्षिणी गोलार्ध में ग्रीष्म ऋतु देखने को मिलेगी इसमें, और उत्तरी गोलार्ध में शीत ऋतु यहाँ देखने को मिलेगी 22 दिसंबर को। और फिर आप देखिए 21 मार्च पर आइए आप लोग, तो उत्तरी ध्रुव में आप देखिए बसंत ऋतु और दक्षिण ध्रुव आप देखें शरद ऋतु देखने को मिलेगी। और इस यहाँ देखें 21 जून को उत्तरी गोलार्ध में आप ग्रीष्म ऋतु देखेंगे और दक्षिणी गोलार्ध में शीत ऋतु देखेंगे। ठीक है, तो देखिए सूर्य कहीं नहीं जा रहा है, सूर्य अपना स्थिर एक जगह बना हुआ है, बस आप देखें पृथ्वी ये घूम रही है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा इसके बारे में। और इस तरह से आप देखेंगे इस प्रकार ऋतु परिवर्तन के निम्न कारण है। क्या क्या कारण है? पृथ्वी के अक्ष का झुकाव, पृथ्वी के अक्ष का सदैव एक ही ओर झुके रहना, पृथ्वी की परिक्रमण या वार्षिक गति का होना, और इन तीनों के परिणाम स्वरूप दिन रात का छोटा बड़ा होना भी रहना। चंद्र कलाएं, इसमें बढ़ता हुआ चांद शुक्ल पक्ष को, घटता हुआ चांद कृष्ण पक्ष को आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। यहाँ भी आप लोग देख चुके हैं। सिज-, सिजगी, सूर्य चंद्रमा और पृथ्वी की एक रेखीय स्थिति सिजगी कहलाती है, जो दो तरह से होती है। आप देखिए सूर्य चंद्रमा पृथ्वी, युति कहते हैं इसे, और सूर्य पृथ्वी और चंद्रमा, यानी कि सूर्य और पृथ्वी के बीच जब चंद्रमा होगा तो युति, और सूर्य और चंद्रमा के बीच पृथ्वी होगी तो वियुति कहलाएगी। ठीक है, तो इस तरह से आप लोग, ये आप देखिए दक्षिण ध्रुव हो गया, ये आपका उत्तरी ध्रुव हो गया, ये आपका दक्षिणी ध्रुव, उत्तरी ध्रुव। ठीक है, और ये आप बीच में से देख रहे हैं, ये है भूमध्य रेखा। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा इसके बारे में। ऋतु परिवर्तन इसी के कारण हो रहा है। ये आप देखिए पृथ्वी है, शुक्ल पक्ष, चंद्रकलाएं, पूर्णिमा, ये अमावस्या, कृष्ण पक्ष, ये आप लोग सुनते रहते होंगे। सूर्य ग्रहण, चंद्र ग्रहण, ये आप लोगों ने सुना होगा, ग्रहण लगा हुआ है। इसमें चंद्र ग्रहण अगर हम लोग देखें तो चंद्रमा के प्रकाशित भाग को ढक जाने को चंद्र ग्रहण कहेंगे। क्या कहेंगे? चंद्रमा का जो प्रकाशित भाग होता है अगर इसे ढक दिया जाए या किसी कारण से ढक जाए तो इसे क्या कह देंगे आप लोग? चंद्र ग्रहण कर देंगे कि चंद्रमा पर ग्रहण लग चुका है। इसका कारण चंद्रमा और पृथ्वी, चंद्रमा पृथ्वी और सूर्य की सापेक्ष स्थिति होती है। क्या होती है? सापेक्ष स्थिति होती है। इसका कारण है कि चंद्रमा पृथ्वी एवं सूर्य की सापेक्ष स्थिति होती है और परिक्रमण करते हुए जब पृथ्वी सूर्य और चंद्रमा के बीच आ जाती है, मान लीजिए कि आप देखिए कि इस तरह से आप लोग मान लीजिए इस तीन लाइन है, यहाँ आप देखिए सूर्य भगवान है, उसके बाद आप देखिए यहाँ पृथ्वी हो गई और यहाँ चंद्रमा हो गया। तो सूर्य जो चंद्रमा है ना, चंद्रमा के बीच और सूर्य के बीच पृथ्वी आ चुकी है ना, तो आप देखिए चंद्रमा पर प्रकाश ढक गया चंद्रमा। तो यही तो बता रहा है, परिक्रमण करते हुए पृथ्वी सूर्य और चंद्रमा के बीच आ जाए तो चंद्रमा को सूर्य का प्रकाश प्राप्त नहीं होगा और आने वाले प्रकाश के सामने पृथ्वी के आ जाने से चंद्रमा पर पृथ्वी की छाया पड़ जाती है और जिसे हम लोग चंद्र ग्रहण कहते हैं। ठीक है, एक तरह से आप देखिए कि एक आप नीचे कुछ रखे हुए लाइट ऊपर लगी हुई है बल्ब, और नीचे आप देखिए कि मान लीजिए कोई वस्तु रखी हुई है, उस पर बीच में आप लोग कुछ एक कागज़ ले दीजिए, ले आइए, तो आप देखेंगे वो प्रकाश रहेगा, वो छिप जाएगा, एक तरह से ढक जाएगा और नीचे बस रखी वस्तु पर प्रकाश ही नहीं जा पाएगा, तो उसी को बोल रहे हैं। ठीक है, पूर्णिमा के दिन सूर्य और पृथ्वी चंद्रमा तीनों एक सीधे में होते हैं। जो पूर्णिमा होती है ना, इस दिन आप देखेंगे कब, पूर्णिमा को देखिए, ये पूर्णिमा दिख रही है। पूर्णिमा के दिन सूर्य पृथ्वी चंद्रमा तीनों एक सीध में होते हैं, बिल्कुल एक सीध में होते हैं, और किंतु हर पूर्णिमा को चंद्र ग्रहण नहीं होता है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। और इसका कारण यह है कि चंद्रमा और पृथ्वी के कक्ष तल भिन्न भिन्न है और चंद्रमा का कक्ष तल पृथ्वी के कक्ष तल से पाँच डिग्री नौ मिनट का कोण बनाती है और चंद्रमा की कक्षा पृथ्वी की कक्षा को दो स्थानों पर काटती है और केवल इन दो पाद बिंदुओं पर जब चंद्रमा आता है तब ही उस दिन पूर्णिमा के दिन चंद्र ग्रहण आपको देखने को मिलेगा। ब्यूटी की स्थिति होती है। क्या होती है? ब्यूटी की स्थिति होती है। जब भी पृथ्वी सूर्य और चंद्रमा के बीच आएगी उस दिन चंद्र ग्रहण देखने को मिलेगा। ठीक है, तो ये पूर्णिमा को आप लोग देखेंगे, लेकिन हर पूर्णिमा को बिल्कुल नहीं, ये भी याद रखिए, हर पूर्णिमा को चंद्र ग्रहण नहीं होता है, तो ये भी याद रखिएगा। यहाँ कुछ उदाहरण दिया गया, आप देख सकते हैं क्या दिया गया। ये आप देखेंगे सूर्य भगवान है आपके, क्या है, सूर्य भगवान है। और यहाँ आगे आप जाएंगे तो पृथ्वी आप लोगों को देखने को मिल जाएगी। क्या देखने को मिल जाएगी? पृथ्वी देखने को मिल रही है।
और इसमें आप देखेंगे, क्या देखेंगे, ये आपका चंद्रमा है, क्या है, चंद्रमा है, ये पृथ्वी है, समकोणिक स्थिति है ये आपकी, और इस सूर्य की किरणें आ रही हैं, ठीक है, ये सिजकी हो गई और ये युति हो गई, ये समकोण हो गया, और ये आप देखेंगे वियुति और ये सिजकी हो गई, और ये चंद्रमा आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। और ये सूर्य हो गया, पृथ्वी हो गया, चंद्रमा हो गया, ये सूर्य हो गया, चंद्रमा हो गया, पृथ्वी हो गया। सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी के बीच सिजकी युति व नियुति आप लोगों को देखने को मिलेगी। और सूर्य ग्रहण की अगर हम लोग बात करें तो पृथ्वी की परिक्रमा करते हुए जब किसी अमावस्या के दिन चंद्रमा पृथ्वी और सूर्य के बीच आ जाता है तो पृथ्वी पर चंद्रमा की छाया पड़ती है, और फिर आप देखेंगे कि सूर्य का संपूर्ण प्रकाश पृथ्वी तक नहीं पहुंच पाता है और सूर्य का कुछ भाग चंद्रमा की छाया में पड़ जाता है, और सूर्य की आकृति पर पड़ने वाली चंद्रमा की छाया सूर्य ग्रहण कहलाती है। अब आप देखिए हमें सूर्य का पूरी तरह से जो चंद्र प्रकाश है वो दिखाएगा ही नहीं, ठीक है, सूर्य का कुछ भाग चंद्रमा की छाया में पड़ जाएगा, इसी को आप लोग सूर्य ग्रहण कह देते हैं। क्या कह देते हैं, सूर्य ग्रहण लग चुका है। जब चंद्रमा सूर्य को पूरी तरह से ढक लेता है तो पूर्ण सूर्य ग्रहण कहा जाता है। जो चंद्रमा है हमारा, अगर ये सूर्य की पूरी आप देखिए सूर्य को ढक ले पूरी तरह से तो आपका पूर्ण सूर्य सूर्य ग्रहण कहा जाता है। और जब जब चंद्रमा द्वारा सूर्य का कुछ अंश ही ढका जाता है तो इसे आंशिक सूर्य ग्रहण करते हैं। और सूर्य ग्रहण अमावस्या को होता है, किंतु प्रत्येक अमावस्या को भी नहीं होता है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। और सूर्य ग्रहण अमावस्या के दिन केवल उस स्थिति में होता है जब चंद्रमा पृथ्वी के कक्षतल में आ जाता है और पृथ्वी, सूर्य और चंद्रमा एक सीध में होते हैं, यह युति की स्थिति होती है। और इसी दिन आप देखेंगे आपका सूर्य ग्रहण आप लोगों को देखने को मिलेगा, ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। तो इस तरह से आप देखिए पृथ्वी की गतियां हो गई, आप लोग अपनी घूर्णन, अपनी पृथ्वी घूर्णन पर जो करती है उसे दैनिक, उसी के कारण दैनिक गति भी कहते हैं उसे। और परिक्रमण जो सूर्य भगवान का चक्कर लगाती है उसे वार्षिक गति कहते हैं। सूर्य भगवान, सूर्य भगवान, आप देखिए हिंदू धर्म में, सनातन धर्म में सूर्य को भगवान का ही दर्जा दिया गया है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा आप लोग, ठीक है। चलिए, तो पृथ्वी की गतियां हो गई। अगली क्लास में हम लोग अक्षांश, देशांतर और अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा और समय कटिबंध के बारे में, टाइम जोन के बारे में हम लोग बात करेंगे। और याद रखिए इनसे आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस हर साल पूछे जाते हैं, तो आप लोग जरूर पढ़िएगा, जरूर समझिएगा आप लोग।
देख लीजिए एक बार और पृथ्वी को देख लीजिए, देख लीजिए। जब सूर्य भगवान के सामने रहेगी तो यहाँ दिन होगा और इस तरफ आप देखिए रात होगी। और जैसे ही जो ये भाग आप देखिए इस तरफ आएगा तो आपको दिन देखने को मिलेगा, इस ये भाग इस तरफ जाएगा तो यहाँ रात हो जाएगी और दिन रात इस तरह से चलता रहता है, ठीक है। और साल की बात करें तो ये पूरा चक्कर लगा लेगी पृथ्वी सूर्य भगवान का, तो एक साल हो जाएगी आपकी।